चीकोज रेस्पीज को सब्सक्राइब करें बेल आइकोन को टैप करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचें नमस्कार दोस्तो हरे कृष्णा मेरे इस चैनल पर आपका स्वागत है आपने शिरी कृष्ण की बांसुरी बजाते हुए प्रतिमा जरूर देखी होगी और मन में जिग्यासा भी उत्पन होती होगी कि भगवान शिरी कृष्ण को बांसुरी इतनी प्रियक्यों है बांसुरी आखिर थी कोन? अधिकतर लोग शिरी कृष्ण और बांसुरी से जुड़े रहसे के बारे में नहीं जानते भगवान शिरी कृष्ण की बांसुरी में जीवन का सार छीपा हुआ है बांसुरी से जुड़ी कई कथाएं हैं लेकिन आज मैं जो कहानी बताऊंगी उसका संबंध त्रेता यूग से है इस बारे में एक कथा सुनने को मिलती है त्रेता यूग में जब भगवान शीरी राम जनकपूर पधारे तब वहां की सारी स्त्रियां भगवान राम के दर्शन के लिए वहां पहुंची इन इस्त्रियों में एक डोमिन भी थी डोमिन एक प्रकार की जाती का नाम है और वहां की स्त्रियां नाच गाना करते हैं उनको डोमिन बोलते हैं डोमिन भगवान राम का मोहक रूप देखकर उन पर मोहित हो गई भगवान श्री राम अंतर्यामी तो थे ही वे उसके मन के भाव को समझ गए और बोले मांगो तुमें क्या चाहिए डोमिन प्रसन हो गई उसने कहा मैं आपके दर्शन के लिए ही तप कर रही थी आज मेरा तप सफल हुआ और आपके दर्शन हुए अब आप मुझे मा सीता के साथ अवध ले चले इस पर शीर राम मुस्कुराते हुए बोले ऐसा करना रगुकुल की मर्यादा के विरुद होगा लेकिन तुमको तुम्हारी भक्ति काफल अवशे ही मिलेगा तरेता में तो नहीं लेकिन दौपर्यूग में तुम्हें इसकी प्राप्ति होगी मैं दौपर्यूग में वासुदेव के यहां अवतार लूँगा तब तुम बांस रूप में अवतार लोगी और मैं बांस की बांसरी बना कर सदैव अपने होठों से लगा कर रखूंगा इस परकार भगवान ने मुरली को ही वाद्य के रूप में चुना और डोमिनी की कामना पूर्ण की तो दोस्तों ये थी बांसरी के पूर्व जनम की कहानी आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं धन्यवाद हरे कृष्णा